नमस्ते दोस्तों वेल्कम टो मैं चैनल लकीस कॉर्नर दोस्तों आज हम लोग बात करेंगे कुछ खाने के बाद में बनाऊंगी कडी पकोड़े के साथ में जो आसानी से बन जाता है और बहुती टेस्टी लगता है और यह हल्दी भी होता है आप इसको बना के रोटी और मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजेगा और लाइकन सेर जुरूर कर दीजेगा कडी बनाने के लिए हम लोग लेंगे यहां पर कटोरी बेसन कडी के साथ में बड़ी है हम लोग बहुत अच्छा लगता है खाने को तो यह बड़ फिर्सक्राइब आसे लेज अब्सक्राइब कर दो कि थोड़ा एंगे अब लेंगे थोड़ा सा खाने वाला सोडा इतना सा अ है अ में विए अब लोग इसको पानी के हैल्प से इसको कुछ अच्छा बारा पेस्त चया सा बना लेंगे नहीं करने हम लोगो को यह कुछ कि अच्छे से पेट लेना है इसको पाच मिनिट के लिए रख देंगे अब हम लोग कढाई लखेंगे गैस पर गरम करना है और इसमें कोई भी कुकिंग ऑयल आप लेजिये अब लोग को इस पकारी को तलके लेना है यह देखिया हम लोग की तरही में जो तेल अबल्किल गरम हो गया है और यह जो हम लोगों ने यह बेसन मिक्स किया था इसको पानी के आगाथ से इसको छोटे-छोटे बना लेना है य यह बिल्कुल चोटा-चोटा बनाना है क्योंकि जब कड़ी में जाएगा तो बहुत बड़ा-बड़ा हो जाता है यह और यह बहुत पेस्टी लगता है चावल रोटी जिसके साथ में आपको पसंद हो ऐसे इसको छोटे-चोटे बनाना है हम लोग को अ कि पकोरे को एक साइट से सिग गया है अब हम लोग इसको पड़्टी कर देंगे यह अच्छे से ब्राउन हो जाएगा तो इसको आम लोग को निकाल लेना है यह देकिया हम लोग की यह पकोरे रडी हो गए है बाकी के भी पकोड़े हम लोग बना लेंगे यह सेकेंड वाला भी हम लोग का एक साइड हो गया है अब मैं इसको पल्टी करूंगे यह अच्छे से सिख जाना चाहिए पेशन कच्छा नहीं गया चाहिए यह जो करी है बहुत ही बन जाता है करी और बड़ी और मेरे घर में मेरे बच्छों को मेरे हस्बन को बहुत पसंद है इसके लिए मैं आपको इसका यह रेसिपी आप लोगों से सेयर कर रही हूं आप लोग फ्रीज मुझे बताईए का कमन सेक्षिन में आपको कैसा लगा आज भी काटके कांदार काटके डाल सकते हैं पकोरे बना सकते हैं लेकिन हमारे घर में इसको सिंपल ही पसंद किया जाता है तो मैं इसको सिंपल ही बनाती हूं पकोरे वाली कटोरी थी उसी कटोरी में हम लोगों को दही आट करना है कि रही एक कटोरी और इसमें हम लोग को बेसन आधि कटोरी अड़ करनी है और इसमें फिर एक गटोरी बड़ी पानी हम लोग ने अड़ किया है दाल घोटने वाली घोटनी से हम लोग अच्छे से गोट लेंगे इसमें भी और पानी जाएगा जब तक हम लोग इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं यह जो बेशन का गार्थ नहीं रहना चाहिए और इसमें हम लोग आड़ करेंगे नमक नमक आप अपने टेस्ट के कोडिंग अड़ कर सकते हैं और यह अच्छे से गुल गया है कुल की यह करी का जो पेस्ट है घोल वो तयार हो गया है इसमें थोड़ा सा और पानी जाएगा क्यूंकि करी जब हम लोग छौक लगाते हैं तो बहुत गारी हो जाती है दही के कारण यह ऐसे अच्छे से इसको फेट लेंगे अब हम लोग कढ़ाई में कडी को छौक लगाईगे सबसे पहले हम लोग एड़ करेंगे राई राई चटकने लग गया है अब इसके बाद में हम लोग इसमें एड़ करेंगे यह लसुम को मैंने कड्डू कस करके रखा है आप चाहिए तो पेस्ट भी बना सकते हैं और यह मिर्ची है और करीपत्ता तो यह मिर्ची और करीपत्ता मैं एड़ करूंगी प्राउन करना है तो इसका कच्छापन नहीं आएगा अब इसमें हम लोग एड़ करेंगे थोड़ी हल्दी आप अब इसमें हम लोग एड़ करेंगे यह हम लोग की जो दही और बेशन का घोल था इसको हम लोग एड़ करेंगे यह आप अब इसको लगतार साथे रहना है तो यह काटना पड़े इसका यह से दो मिनुट में इसको उबाला जाएगा अब इस स्टेज पर हम लोग इसको चलाते हुए इस पाकोड़े को एड़ कर देंगे यह से और इसको सिर्फ सिर्फ एक मिनिट के लिए गया साउन रखेंगे वह भी स्लोग और इसको हम लोग ढग देंगे अब इसके ऊपर से हम लोग एक करेंगे इसमें कटा हुआ बारी धनिया यह से यह से रेडी है अम लोगा कड़ी अब इसको हम लोग ढग देंगे कि यह से और स्लोग पर हम लोग रखना है कि सिर्फ एक मिनट के लिए इसको हम लोगों ठक के गैस पर रखना है बाद में गैस बंद कर देंगे कि एक मिनट हो गया है और अभी देखिए हमारी कड़ी बिल्कुल रड़ी हो गया है मैंने गैस का फ्लेम बंद कर दिया है यह मस्त वाली कड़ी तयार है तीका चटपटा और खटा अब इसको चावल के साथ में रोटी के साथ में इंजॉय किज़ें यह है पकोड़े वाली कड़ी बिल्कुल रड़ी है खाने के लिए बहुत ही टेस्टी और आसानी से बन जाता है यह तो आप भी अपने घर में बनाईए और मुझे कमेंट सेक् अजब बनाईए लगगा यह तो आप पर आप अजाए बनाईए लगगा है टेस्टी कि अपने लगगा है जाप रवाला बनाईए यह यह तो आप